इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
अमरीकी सदर जो बाइडन ने अपनी टीम में एक और पाकिस्तानी नजाद शहरी को शामिल किया है और इनका नाम बताया जा रहा है जी सलमान अहमद साहब, जो कि ख़ारजा पॉलिसी की टीम में शामिल होंगे। बड़ी अहम वजारत है जिसमें इसमें शामिल हैं। इससे पहले अली जैदी साहब भी इनकी टीम का हिस्सा है, जो कि डेप्टी नेशनल क्लाइमेट एडवाइज़र हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट और ये कोई पहली दफ़ा नहीं है कि पाकिस्तानी नजाद जो है वो किसी टीम का हिस्सा बना हो। इससे पहले भी हम देखते रहते हैं, मुख्तलिफ नाम सामने आते हैं, लेकिन ये लोग जो वहाँ पर मौजूद है ये किस हद तक जो है वो इफ़ेक्टिव रोल प्ले कर सकते हैं Pakistan के लिए भी और दोनों ममालिक के ताल्लुकात के लिए, ये जानना बड़ा ज़रूरी है। और इन लोगों से क्या उम्मीदें हैं इस पर भी बात करते हैं। तो इमरान साहब, आपका क्या इस हवाले से कि जो लोग ये शामिल होते हैं पाकिस्तानी नजाद होते हैं, बेसिकली तो वहाँ के शहरी हैं, लेकिन ज़ाहिर है यहाँ से रूट्स हैं उनकी, Pakistan का कहीं ना कहीं तो तहफ़्फ़ुज़ उन Pakistan के मफादात का करते हैं या नहीं?
नहीं, मेरी बात देखिए समीना, ये जो लोग होते हैं ना, उनका जो फ़ायदा Pakistan को होता है बुनियादी तौर पे वो ये होता है कि वो Pakistan के मसाइल को बहरहाल वहाँ बैठे लोगों की निस्बत बेहतर समझते हैं।
हम्म।
उन्हें ये पता है कि लाहौर में बैठे आदमी का, कराची में बैठे पाकिस्तानी का या पेशावर में बैठे पाकिस्तानी का असल मसला क्या है। उसको नहीं नहीं मेरी बात सुने तो Pakistan को अमेरिका की हमायत कहाँ चाहिए होती है, या उसे अमेरिका से इमदाद चाहिए होती है, या किसी मसले पे फंसा होता है वोट चाहिए होता है, या अमेरिका बहादुर की तरफ देखा जाता है कि अल्लाह का वास्ता से सानू बचा लो।
लेकिन वो मसला वहाँ तो डिस्कस नहीं होगा ना।
और तो कोई न, नहीं तो कहाँ नहीं होता, सब इसी तरह से होता है।
अब तो बड़े अरसे से हमने इमदाद नहीं ली, कोई पैसा नहीं लिया।
इसलिए ये सारी चीज़ें जो होती है वहाँ फ़ायदा अल्टीमेटली ज़रूर होता है। जब पाकिस्तानी निजात वहाँ पे होंगे टीम में तो उसका फ़ायदा ये होगा कि वो Pakistan के लिए कुछ ना, वो पंजाबी में कहते हैं कि अपना मारेगा तो छावी मारेगा, तो पे नहीं सुटेगा।
अच्छा। <laughs> अच्छा।
तो उसमें मैं समझता हूँ कि Pakistan को ये फ़ायदा होता है। और आप ये देखें कि पाकिस्तानी माशाल्लाह, ये नहीं कि उनको सिर्फ पाकिस्तानी निजात होने की वजह से रखा जाता है, उनकी काबिलियत की वजह से रखा जाता है।
बिल्कुल ठीक है। हम्म।
तो Pakistan के लिए अदरवाइज भी एक एजाज़ की बात है कि जी पाकिस्तानी निजात जो लोग हैं वो अमेरिका के प्रेसिडेंट जो हैं उनकी टीम में हैं और उनके लिए वहाँ परफॉर्म करेंगे।
उस लिहाज से भी एक अच्छा है। ठीक।
मैं इसको ज़ाती तौर पे बड़ा ही अच्छा और खुशगवार समझता हूँ और Pakistan के लिए खुश आइंद भी समझता हूँ।
चलिए मैं हिलाली साहब से जानती हूँ। हिलाली साहब, आप तो ज़ाहिर रहे हैं फॉरेन मिनिस्ट्री में भी, तो आपको तो ज़्यादा इन चीज़ों का आइडिया है। आपके ख्याल से क्या फ़ायदा होता है इन लोगों का?
पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि 12 से 14 इंडियंस हैं जो वो छा गए हैं उधर, और वो 12 से 14 इंडियंस में से एक तो vice president of the United States है, वो मम-, वो मद्रास से आती है, अच्छी औरत है मगर इंडियन, इंडियन, उसकी माँ हिंदुस्तानी थी, इंडियन थी, उसका बाप अफ्रीकन था।
अच्छा। हम्म।
अब, अ, आप कहेंगे कि हमें क्या फ़ायदा है। देखिए, मुझे तो एक बड़ा ज़बरदस्त अपॉइंटमेंट अच्छा लगा है मुझे, और वो है एक औरत है जिसका नाम है अज़रा ज़िया। अब आपने उसका नाम नहीं सुना, इसलिए इसका नाम आपने नहीं सुना है कि वो है कश्मीरी, मकबूजा कश्मीर की बंदी, माने उसका फैमिली उधर से आता है।
अच्छा।
वो क्या है? वो अंडर सेक्रेटरी है, अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। किस चीज़ के लिए? सोचिए, डेमोक्रेसी के लिए। आर्म्स कंट्रोल भी है मगर एक्चुअली डेमोक्रेसी।
हम्म।
अब आप सोचिए, ये है फ़ायदामंद, हमें परवाह नहीं है कि वो इंडिया मकबूजा कश्मीर की जो भी है, मगर कश्मीरी, और उसका पोर्टफोलियो है आज़ाद, सॉरी, डेमोक्रेसी। तो ये बड़ा अच्छा अपॉइंटमेंट है, मैं देख रहा हूँ from the point of view of Pakistan. अब सलमान अहमद साहब जो हैं state department director policy planning, देखिए स्टेट डिपार्टमेंट को हम जाते रहते थे, हफ्ते में दो तीन दफ़े जाते रहते थे, मिलते रहते थे। एक्चुअली टेरिटोरियल डेस्क में जो लोग होते हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, मगर ये भी अगर वो ख़ास अगर माने कि अगर हमारा, हमारे लिए वो गुडविल उनके है, और क्यों नहीं होना चाहिए, इंशाल्लाह होगा, तो वो कुछ इम्पैक्ट कर सकते हैं, मगर जैसे ये औरत कर सकती है
ठीक।
अच्छा हिलाली साहब, हिलाली साहब, ये
वो उस पर नहीं कर सकती है।
वक्त खत्म हो गया।
जो अज़रा ज़िया है ना, ये भारतीय मुसलमान ज़रूर है, लेकिन इसका ताल्लुक कश्मीर से नहीं है।
जी
मकबूजा कश्मीर से जिन दो खवातीन का ताल्लुक है उनका नाम समीरा अली और आयशा शाह है। अज़रा ज़िया जो है ये भारतीय निजात, हाँ जी, हाँ जी, जी जी, समीरा, स-, हाँ, नहीं, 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 नहीं सर, समीरा नहीं, ये सर
अच्छा, मैं तो समीरा अल, समीरा अली का नाम है और अज़रा ज़िया मुझे पता नहीं किसी ने देखा था, आज मैं अखबार में पढ़ा।
ठीक।
भारतीय मुसलमान हैं, लेकिन समीरा अली और आयशा शाह दो कश्मीरी निजात हैं जो उनकी।
ठीक।
तो गाइज़ यहाँ पर ये वीडियो होता है ख़त्म, आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। तो आपको पता होगा अमेरिका में 20 तारीख के बाद प्रेसिडेंट चेंज हो जाएंगे और नए प्रेसिडेंट जो बाइडन आ जाएंगे, जिनकी नए नया मंत्रिमंडल आएगा, नया कैबिनेट आएगा, सब कुछ नया आएगा। तो उसमें यहाँ पर Pakistani Media डिस्कस कर रहा है कि उसमें कितने ज़्यादा इंडियन हैं, कितने पाकिस्तानी हैं। तो इस बात को लेकर Pakistani Media में डिस्कशन हो रहा है। और ज़फ़र हिलाली मतलब जो इंडियन है, आपने देखा कि ज़फ़र हिलाली उनको, उनको मतलब उनका नाम लेते हुए बोले जा रहे हैं कि इंडियंस, इंडियंस मतलब अमेरिका में धमाल मचा, मचा चुके हैं। हालांकि as a Indian we should not happy, because जो भी अमेरिकन कैबिनेट में मंत्री आएंगे, हाँ हो सकता है उनका सॉफ्ट कॉर्नर हो इंडिया के लिए, ऐसा हो सकता है, बट लेकिन वो उनके लिए तो अमेरिका फर्स्ट ही होना चाहिए, क्योंकि वो अमेरिका के नागरिक हैं, अमेरिका के बारे में उन्हें सोचना चाहिए। हो सकता है इंडिया के साथ कुछ रिलेशनशिप में सॉफ्ट, सॉफ्ट कॉर्नर हो उनके मतलब अंदर। लेकिन आपने कमला हैरिस को अगर सुना है, कमला हैरिस के अगर पुराने कुछ इंटरव्यू देखे हैं तो आपको डेफिनेटली लगेगा कि इनके अंदर कोई भी सॉफ्ट कॉर्नर नहीं है। हालांकि वो इलेक्शन जीतने के पहले की बात है, अभी आप कुछ भी नहीं कह सकते हैं कि उनके आने वाले समय में इंडिया के साथ कैसे रिलेशनशिप रहेंगे। लेकिन डेमोक्रेट डेमोक्रेटिक जो अमेरिका में जो अभी हाल ही में पावर में आने वाली है, उनका रिकॉर्ड अच्छा है इंडिया के साथ अगर प्रीवियसली आप देखें तो। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है जो इंडियंस जो बाइडन की कैबिनेट में भरपूर अमाउंट में है, वो क्या भारत के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखेंगे या नहीं रखेंगे? प्लीज़ comment बॉक्स में हमें ज़रूर शेयर करें। और पाकिस्तानी, आपने देखा ज़फ़र हिलाली जो इसकी शायद कैबिनेट में कोई, मुझे नहीं पता कि वो कश्मीर से हैं या कहाँ से हैं, तो हिलाली कह रहा है इंडियन कश्मीर, मतलब उनके अंदर से भी निकल रहा है कि कश्मीर इंडिया का है। यहाँ पर एक अच्छी बात ये थी, तो पता नहीं वो कश्मीर से है कि नहीं है, क्योंकि कोई आइडिया नहीं है। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों इस न्यूज़ को लेकर as a Indian we should not happy, बहुत मतलब हमें खुशी नहीं मनाना चाहिए। हाँ, इस बात पे हम खुशी मना सकते हैं कि इंडिया से हैं वो। जैसे कि आपको याद होगा वेस्ट इंडीज़ की टीम से तीन चार इंडियन ओरिजिन के प्लेयर खेलते थे, सर राम नरेश सरवन, शिवनारायण चंद्रपॉल और और भी थे, मुझे अभी रवि रामपॉल, तो वो थे तो इंडियन ओरिजिन के, तो हमें अच्छा लगता था। लेकिन लेकिन उन्हें परफॉर्मेंस तो वेस्ट इंडीज़ के लिए देना पड़ता था ना। वेस्ट इंडीज़ उनके लिए फर्स्ट था, ऑब्वियसली वेस्ट इंडीज़ में पैदा हुए वेस्ट इंडीज़ के लिए काम करेंगे। तो इसी तरीके से यहाँ पे भी सोचना चाहिए, उनका इंडिया से कनेक्शन उनके पूर्वजों का था, उनका नहीं है। तो दोस्तों ये बात हमें ध्यान रखनी चाहिए। तो आपको क्या लगता है comment बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।